फ्रेंड्स, आज के वीडियो में बात करने वाला हूँ, अगर आप OTG प्रॉब्लम आ रहा है इसमें आपके फ़ोन में OTG आप किस तरीके से कनेक्ट कर सकते हो। OTG जो होता है पीछे चार्जिंग टाइप में जो होता है इसको OTG बोलते हैं, कंप्यूटर पीसी या फिर डायरेक्ट OTG किसी काम के लिए। तो वो आपका काम नहीं कर रहा है, तो आज मैं बताने वाला हूँ उस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स करेंगे। तो सबसे पहले आपको सेटिंग में जाना है। और फ्रेंड्स, आगे बढ़ने से पहले चैनल पे पहली बार आए हैं अगर तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आप मास्टर करना चाहते हैं, अपने मोबाइल सेटिंग के बारे में सीखना चाहते हैं कुछ, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि मैं ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियो हर एक मॉडल पे लेकर आता रहता हूँ। Poco C61 है आज का वीडियो, और चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे लिखेंगे हम सर्च बार में O T G, O T G, तो यहाँ पे नहीं आ रहे OTG, ठीक है। तो अब हम क्या करते हैं, एक बार बैक करते हैं और यहाँ पर OTG connection problem आ रहा है या कोई भी इशू आ रहा है, तो उसके लिए आप यहाँ से सबसे पहले आपको क्या करना है, इस पे क्लिक करना है और यहाँ से एंड्रॉयड अपडेट कर लेना है। और अपडेट करने के बाद इस पर क्लिक करना है और ये जो आपको देखने को मिलता है ऐप प्रेफरेंस, आपको इस पर क्लिक करना है। उसके बाद इस पर क्लिक करना है, उसके बाद यहाँ से बैक कर देना है। और आपके पास ये वाला ऐप्स होगा फाइल, अगर नहीं है तो आप डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है। और यहाँ से हम क्या करेंगे, ऐप्स में जाएंगे और ये जो है ऐप सिस्टम वाले ऑप्शंस पे क्लिक करेंगे। और यहाँ पर OTG वाला ऑप्शंस देखने को मिल जाएगा आपको। और यहाँ पर दिखेगा आपको, यहाँ पे सर्च ऑप्शन नहीं है, नहीं तो आपको सर्च करके दिखा देता। हम्म, एंड्रॉयड सेटअप, एंड्रॉयड सिस्टम, आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ से आपको परमिशन पे जाना है, क्लियर कैच कर देना है। उसके बाद यहाँ से बैक कर देना है, फिर से बैक करना है। यहाँ से एंड्रॉयड सेटअप पे सेम चीज़ आपको करना है और यहाँ पे पहले से हो रखा है, इसको भी बैक कर देते हैं।
और इस पर भी क्लिक करते हैं, एंड्रॉयड वीवर, उसके बाद क्लियर कैच, उसके बाद वापस से बैक। अब की बार अगर आप करेंगे तो आपका प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा। इसी प्रकार से इस प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.